नमस्ते dear students, welcome to PT education. My name is Gaurav Gandhi और मैं लेकर आ गया हूं आपके लिए आज एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सेशन। दोस्तों आप सभी को बहुत पसंद आएगा ये टॉपिक, और वो है कि is India today at the mercy of big tech billionaires from the US. दोस्तों यूएस में जितने भी बड़े-बड़े टेक बिलियनर्स हैं, क्या आज इंडिया इन सब के ऊपर निर्भर है? क्या वो जो भी चाहे वो इंडिया में कर सकते हैं? हम दोस्तों एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करेंगे आज, वो है कि पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल हमारा अब जल्दी से जल्दी आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए। क्या इंडिया को अपना खुद का गूगल्स एंड फेसबुक्स बनाना चाहिए? क्यों बनाना चाहिए? इन सब पे आज बात करेंगे दोस्तों, और बहुत सारे वर्ल्ड Current Affairs के जितने भी एग्जाम्पल्स हैं उन सबको लेते हुए बात करेंगे दोस्तों। This has become a very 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 burning issue today in India, and अब इसे हमें केटर करना बहुत जरूरी है, नहीं तो शायद गवर्नमेंट को भी big tech billionaires of US hostage बना ले, गवर्नमेंट भी कुछ ना कर पाए आगे चलकर। दोस्तों बहुत इंटरेस्टिंग है ये। हम चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। This is this will be very important for exam purpose and general learning. Let's begin दोस्तों, आपको बहुत बहुत मजा आएगा। दोस्तों सबसे पहले you all are welcome to join और enroll in our premium subscription model which is there in our PT website. दोस्तों जरूर आइए, यहां पर PT education ने इस तरीके का फॉर्मेट बनाया है कि वो Current Affairs और एडिटोरियल कवरेज आपके जितने भी जरूरतें हैं उन सबको कवर करता है सीए बूस्टर प्रीमियम और पावर ऑफ टेन में। ऑल्सो दोस्तों ये है annual GK compilation 2020 of current affairs, जो भी आप बाय कर सकते हो इस लिंक में जाकर, और ये बहुत ही अद्भुत कलेक्शन है दोस्तों, आप जरूर ट्राई कर सकते हो इसे। Now let's begin दोस्तों। सो दोस्तों आपको पता ही है गफैम क्या है। GAFAM Google, Apple, Facebook, Amazon and Microsoft. So दोस्तों एक बहुत इंटरेस्टिंग इन्फोग्राफिक मुझे मिला तो मैं आपके लिए ले आया, आप इसे पढ़ लीजिएगा कि Google filters your thoughts, Apple knows where your mom is, Facebook chooses what you read and so on. या पढ़िएगा दोस्तों। तो हमें पता ही है कि बिग टेक डोमिनेंस बहुत ज़्यादा है और वो हमारा डे टू डे का सारा एक्टिविटीज को अफेक्ट करता है। लेट्स अंडरस्टैंड दोस्तों, यूएस बिग टेक का पावर कितना है। दोस्तों यूएस बिग टेक का पावर इतना है कि वो वर्ल्ड लीडर से भी ज्यादा पावरफुल है। हाउ? आप देखिए डोनाल्ड ट्रंप को कितने जगह से बैन किया गया, कितने जगह से बैन किया गया जस्ट बिफोर द सिक्स्थ जनवरी का कैपिटल अनरेस्ट के पहले। आप देखिए कितने जगह से बैन कर दिया गया because of claims that allegedly वो वायलेंस वायलेंस इंसाइट कर रहे हैं। और अब तो दोस्तों सेकंड इंपीचमेंट भी हो गया उनका। Not only were social media companies such as Twitter and Facebook able to muzzle the US president, Amazon को लेकर एक कॉम्पिटिटर, Amazon ने एक कॉम्पिटिटर का वेबसाइट ही बंद करवा दिया, पार्लर। दोस्तों मैंने ये सेशन अभी अपलोड किया था दो दिन पहले, what is Parler app, I hope आपने देखा हो। तो Parler app Amazon web services के ऊपर अपना क्लाउड स्टोरेज रखता था। अगर Amazon ने उसे बंद कर दिया तो उनका तो वेबसाइट ही बंद हो गया। आप सोचिए दोस्तों, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि डोनाल्ड ट्रंप को बैन नहीं करना चाहिए था, पार्लर ऐप को नहीं निकालना चाहिए था। Obviously Parler app white nationalist को बहुत सपोर्ट कर रहे थे और पूरा कैपिटल अनरेस्ट में जितना भी वायलेंस हुआ है वो इनके वजह से, इस ऐप की वजह से बहुत ज़्यादा हुआ है। इसको फ्लेम टू फायर यही यही दिया, फ्यूल टू फायर इन्होंने ही दिया। और Donald Trump obviously he was inciting violence और इस वजह से उन्हें तो बैन करना जरूरी था। But the whole problem is, what is so concerning then? The whole problem is कि ये बड़े बड़े कंपनीज क्या सिखा रहे हैं, जो ये बता रहे हैं कि we are doing it in the interest of public safety. क्या हमें ये याद है कि ट्रंप का राइज कैसे हुआ, अमेरिका को डिवाइड किसने किया इन द फर्स्ट प्लेस? वो सब तो इन बड़े बड़े कंपनीज ने किया है, WhatsApp, Facebook. The monopolistic powers of these companies enabled them to accept the, और हमने क्या किया, एक्सेप्ट टर्म्स एंड कंडीशंस और be locked out. This is what WhatsApp has done. दोस्तों ये आप सभी के पास आया होगा, इसके ऊपर भी मैंने एक डेडिकेटेड सेशन तीन चार sessions पहले बनाया था दोस्तों। व्हाट्सएप ने किस तरीके से 8 फरवरी के बाद उन्होंने ऐसा कह दिया कि अगर आप इसे अग्री नहीं करोगे मतलब फेसबुक से पूरा लिंक हो जाएगा व्हाट्सएप का डेटा। कल के सारे अखबारों में दोस्तों फ्रंट पेज पे एडवर्टाइजमेंट थे व्हाट्सएप के कि किस तरीके से हम इतना डेटा नहीं ले रहे, आपका व्हाट्सएप डेटा बिल्कुल प्राइवेट है and so on. They had to do it in all the newspapers, it was there दोस्तों। तो उन्होंने क्या किया, फेसबुक से वो पूरा लिंक कर देंगे अब, and we had to say yes और और be out from the social discourse. They made themselves the जज and the jury and refused to accept responsibility for the damage they caused. दोस्तों आप ये चार एग्जांपल्स देखिए। 2018 में यूनाइटेड नेशंस ने अक्यूज किया इन सारे लोगों को, बड़े बड़े टेक कंपनीज को, रोहिंग्या मुस्लिम के ऊपर जितना भी जीनोसाइड हुआ, जेनोसाइड जो हुआ म्यांमार में, उसके बारे में, but they refused. Cambridge Analytica ने 50 million user profiles of US लेकर जिस तरीके से 2016 में ट्रंप को जिताया है मिस इन्फॉर्मेशन स्प्रेड करके, उसके बारे में भी उनका कोई कोई हाँ, कोई जेस्चर नहीं है। ब्रेग्जिट वोट जब हुआ दोस्तों ब्रिटेन में, तो उसमें भी फेसबुक डेटा का इन्फ्लुएंस हुआ, का इन्फ्लुएंस रहा है। और number four, regional elections in India में भी फेसबुक का बहुत बड़ा पार्ट है। इसीलिए फेसबुक के मार्क जुकरबर्ग को ग्लोबल चीफ इलेक्शन कमिश्नर बुलाते हैं दोस्तों बहुत लोग। तो वो रीजन यही है कि इलेक्शंस को किस तरीके से अफेक्ट करते हैं वो।
The spread of disinformation. दोस्तों डेटा ही खाली ये सब नहीं है। आप एक बात सोचिए, व्हाट्सएप पे आज जिस तरीके से व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी चल रहा है, और ये खाली एक कंट्री में नहीं है, खाली इंडिया में नहीं है, ये पूरे दुनिया में है, जिसके वजह से हेट्रेड और सिविल अनरेस्ट बहुत ज़्यादा फैलता है दूसरे दूसरे कंट्रीज में। It lacks moderation, it lacks critical checks and balances and hence इस तरीके से फैलता है। तो वो जो चाहे जैसा चाहे वैसा इंफॉर्मेशन स्प्रेड करते हैं, डिसइंफॉर्मेशन, और ह्यूज बेनिफिट्स रीप, रीप करते हैं। They have perfected the art of manipulating the news as we read and हमें और ओपिनियनेटेड और पोलराइज्ड बनाने की कोशिश कर रहे हैं, जिसके बाद हमें पता ही है दोस्तों, they, they have a, they keep a check on what we do and keep track of who we are interacting with and so on. इसीलिए दोस्तों यूएस में यूएस कांग्रेस सेनेट ने किस तरीके से इन चारों को बड़े-बड़े टेक BILLIONAIRES को बुलाकर उनके साथ बहुत सारा एंटी ट्रस्ट केसेस के ऊपर बातें, बातचीत और, अ, क्वेश्चंस किए थे। तो वो इसी वजह से हुआ था दोस्तों। But what is the important lesson to be learn for India? दोस्तों इंडिया के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि जैसे अमेरिकन्स ने अपने आप को पूरा बिग टेक BILLIONAIRES के ऊपर छोड़ दिया, इंडिया को ऐसा नहीं करना चाहिए। They just care about money and nothing else. लेकिन ईस्ट इंडिया कंपनी को इंडिया से गए हुए बहुत ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है दोस्तों, and we need to understand that they are all money mongers, उनका और कोई काम नहीं है। They became more and more powerful and more and more evil and even more than the government. WhatsApp आज के दिन दोस्तों एक डोमिनेंट मोबाइल कम्युनिकेशन प्लेटफॉर्म बन गया इंडिया में। उसके बाद भी गवर्नमेंट ने पेमेंट सर्विसेज शुरू कर दिया व्हाट्सएप का। अब दोस्तों पता ही है कि पेमेंट सर्विसेज अगर यूपीआई शुरू हो जाएगा व्हाट्सएप का तो वो तो डोमिनेंट प्लेयर बनने ही वाला है, चाहे आप 30% का लिमिट लगा दो, लेकिन तीन सबसे बड़े-बड़े जो आपके पेमेंट सर्विसेज होंगे, पेमेंट सर्विस प्रोवाइडर्स, वो सारे यूएस के हैं दोस्तों। नाम बताइएगा कमेंट सेक्शन में। तो इस तरीके से तो वो इंडियन ई कॉमर्स को, इंडियन कॉमर्स को मोनोपोलाइज कर सकते हैं। दोस्तों इतना ताकत आ सकता है उनका अनप्रेसिडेंटेड स्केल पे कि they can also create economic shocks at one point of time, जो कि डीमोनेटाइजेशन से भी बड़ा होगा। व्हाट्सएप ने जिस तरीके से फेब-, फरवरी 8 तक का टाइम दिया है, जिसके बाद आपको निकाल दिया जाएगा, they will be kicked off from the platform if it is the right word to, to use. But आपको ये पता है दोस्तों कि यूरोप में व्हाट्सएप ने ऐसा लॉ नहीं लाया, ये लॉ यूरोप में नहीं आया दोस्तों। क्यों? वो 1 बिलियन इंडियंस का डेटा लेके, uh, it will be able to hold the government hostage, ये हमें समझ में आता है दोस्तों, ये होना ही है। अगर फेसबुक 1 बिलियन लोगों का डेटा अगर ऐसे लेगा तो वो तो गवर्नमेंट को हॉस्टेज बना सकता है कभी भी। लेकिन आप ये याद रखिए कि यूरोप में ये नहीं आया, जनरल डेटा प्रोटेक्शन रेगुलेशन जो है उनका, उन, उसके अकॉर्डिंग आप इस तरीके से यूजर डेटा नहीं ले सकते हो। And they they fear a lot from the European Union कि वो किस तरीके से बहुत बड़े बड़े फाइन्स लगा देते हैं टेक कंपनीज के ऊपर। अच्छा, इंडिया को भी लगा देना चाहिए दोस्तों, शायद शायद इंडिया को भी ऐसे ही लगा देना चाहिए। इंडिया को आज के दिन एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग डेटा प्रोटेक्शन लॉ चाहिए, as stringent if not more than as Europe का है दोस्तों। और इंडिया को एक और काम जो करना बहुत जरूरी है कि अपना टेक इंडस्ट्री को और एनकरेज करना चाहिए और कॉम्पिटिटिव सोशल मीडिया प्रोडक्ट्स बनाना चाहिए and provide them the protections and support they need, जैसे चाइना ने किया दोस्तों। चाइना के बड़े कंपनीज जो है Baidu, Tencent, ByteDance, MI, Xiaomi, Huawei, Alibaba, ये सब बड़े कैसे हुए? ये सब बड़े हुए हैं क्योंकि फेसबुक, गूगल, ट्विटर, नेटफ्लिक्स को चाइना में घुसने नहीं दिया जाता। ऊबर अंदर था, उसे कैसे निकाला गया और डीडी चोशिंग ने अक्वायर कर लिया, वो हम सबको पता ही है दोस्तों। चाइनीज टेक्नोलॉजी जिस तरीके से प्रोटेक्शनिज्म और सपोर्ट चाइनीज गवर्नमेंट से मिलता है, इस वजह से आज वो इतने बड़े हो गए हैं, इतने बड़े हो गए कि आज वो वर्ल्ड स्टेज में one of the most valuable companies में से एक आते हैं and they adhere to the Chinese culture and values. तो क्यों ना दोस्तों, आपको पता होगा जोहो फाउंडर ने एक अनाउंसमेंट किया अपने ट्विटर हैंडल पे कि एक हम व्हाट्सएप ऑल्टरनेटिव ला रहे हैं, व्हाट्सएप का ऑल्टरनेटिव ला रहे हैं आराताई बोलकर। आराताई क्या है दोस्तों? चिट चैट इन तमिल। तो आराताई बोलकर जो सिग्नल और टेलीग्राम से कंपीट करेगा और व्हाट्सएप का ऑल्टरनेटिव बनकर आएगा and it will be launch very soon. तो ये हो सकता है दोस्तों इंडिया होममेड प्रोडक्ट बन सकता है ये, तो हम ये यूज कर सकते हैं। मैं आपको एक केस देता हूं दोस्तों, जस्ट इमेजिन, क्या हम ऐसे सोच सकते हैं कि जिस तरीके से ट्रंप ने टिकटॉक पे इतना बड़ा मुकदमा चलाया कि ट्रंप ने टिकटॉक को फोर्स कर दिया कि टिकटॉक यूएस जो है वो डाइवेस्चर में चले जाए और ओरेकल या माइक्रोसॉफ्ट या वॉलमार्ट को बेच दे, because he was fearing the 10 crore Americans का डेटा जो जा रहा है उनके पास, and they have the ability to influence public opinion and culture. Trump had understood this. तो जैसे कि यूएस ने ऐसा किया, क्यों ना इंडिया भी वैसा ही काम करे दोस्तों। क्या हम ऐसा सोच सकते हैं कि इंडिया भी इसी तरीके से बड़े-बड़े अपने अपने बड़े खुद अपने बड़े कंपनीज बनाए और उसके बाद चाइनीज कंपनीज को अक्वायर कर ले? इतना बड़ा क्या हम सोच सकते हैं दोस्तों? That would be the real India का पावर जो बाहर आएगा। आप एक बार सोचिए दोस्तों, एक फूड फॉर थॉट है। आप सोचिए अगर मार्क जुकरबर्ग को किसी दिन नरेंद्र मोदी का फार्म लॉज नहीं पसंद आए या शशि थरूर का tirades against East India Company नहीं पसंद आए और वो उसे बंद कर दे, तो अगर वो उसे बंद कर दे तब हम जागेंगे। This is what could lie ahead unless the country takes immediate action, that is for sure. तो अब इंडिया को बहुत ज़रूरी है समझना कि किस तरीके से इन बिग टेक बिलियनर्स को अब थोड़ा छोटा किया जाए और अपने बड़े-बड़े कंपनीज बनाए जाए, अपने गूगल्स एंड फेसबुक बनाए जाए दोस्तों। और ये खाली यूएस के बिग टेक बिलियनर्स का बात नहीं है दोस्तों। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा दोस्तों, व्हाट इज बीबीके इलेक्ट्रॉनिक्स। आप एक बार सर्च करिएगा दोस्तों, बीबीके इलेक्ट्रॉनिक्स क्या है। आप में से जिनको भी पता है आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और एक और चीज आप बताइएगा दोस्तों कि टेंसेंट का इंडियन स्टार्टअप्स में किसमें किसमें इन्वेस्टमेंट्स है। आप ये दो क्वेश्चन का आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा दोस्तों। बीबीके इलेक्ट्रॉनिक्स क्या है और टेंसेंट का क्या-क्या इन्वेस्टमेंट्स इंडिया के कंपनीज में है। You will be shocked, jaw dropping results आपको मिलने वाले हैं। आप खाली इसे देखिए, आपको पता चलेगा। आई होप दोस्तों आपको ये पूरा India at the mercy of big tech billionaires समझ आया। आप जरूर बताइएगा दोस्तों कि क्या अब इंडिया को भी अपना गूगल्स एंड फेसबुक बनाना चाहिए। चाइना के तरी-, तरीके से हमें भी एक डेटा प्रोटेक्शन बिल तो सबसे पहले लाना चाहिए, और चाइना जो फिलॉसफी में काम करता है उस फिलॉसफी में अपने कंपनीज को प्रोटेक्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, ये जरूर आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा दोस्तों। शायद यही तरीका है सेल्फ डिपेंडेंट इंडिया बनाने का in, in tech industry also. Thank you so much दोस्तों, आपका सपोर्ट ऐसा ही मिलता रहेगा तो हम ऐसे ही इंटरेस्टिंग एक्साइटिंग sessions आपके लिए लाते रहेंगे दोस्तों। This has been a very very important session and very important for exam purposes and general learning दोस्तों। Thank you so much. Please please like the video, please share the video और लोगों तक भी पहुंचाइए इस सेशन को, उन्हें भी पता चले कि किस तरीके से डेटा प्रोटेक्शन बिल अब लाना बहुत ज़रूरी है, इंडिया को अपना गूगल एंड फेसबुक बनाना बहुत ज़रूरी है, and so on. This is it from my side. कल फिर मिलते हैं ऐसे ही एक एक्साइटिंग सेशन के साथ दोस्तों। Thank you so much. These are some useful PT resources from the PT family. Make full use of them. नमस्ते, जय हिंद।